इस वीडियो में दी हुई जंकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई का उप्योग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछे, अगर आप इस वीडियो को देखर किसी दवाई का उप्योग करते ह इसमें कैफीन की मात्रा अधिक होती है और ग्रीन ती की तुलना में इसका स्वाद अधिक मजबूत होता है। इसका गर्म या ठंडा आनंद लिया जा सकता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फाइदों के बारे में। एक, यह मेटाबॉलिजम को बूस्ट करने में मदद करता है। दो, यह फोकस और एकागरता में सुधार करता है। तीन, इसमें एक ताजा स्वाद है जो मन और शरीर को सक्रिय और पुनर जीवित करता है। चार, यह एंटियोकसिडन से भरपूर होता है, जो शरीर से विशाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है। पांच, यह तवचा के संक्रमन को रोकने में मदद करता है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद, अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो, तो विडियो को जरूर लाइक करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल को औल नोटिफिकेशन पर सेट करें।